नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking news अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। अयोध्या में पीएम मोदी का मेगा रोड शो, किए रामलला के दर्शन, मांगा प्रभु राम का आशीर्वाद। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को अयोध्या में भगवान श्री रामलला का दर्शन पूजन करने के बाद सुग्रीव किला से रोड शो की शुरुआत की। प्रधानमंत्री मोदी उत्तर प्रदेश में इटावा और धौरहरा की चुनावी जनसभाओं को संबोधित करने के बाद शाम को अयोध्या हवाई अड्डे पहुंचे। यहां से सड़क मार्ग से भगवान श्री राम के मंदिर गए। पीएम मोदी ने अयोध्या से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार व सांसद लल्लू सिंह के समर्थन में फूलों और बैनर से सजे एक खुले वाहन पर सवार होकर रोड शो शुरू किया और वाहन पर उनके साथ प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और लल्लू सिंह भी मौजूद थे। प्रधानमंत्री मोदी राम जन्मभूमि मंदिर के मुख्य द्वार के पास सुग्रीव किला से रथ पर सवार हुए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। कर्नाटक सेक्स स्कैंडल पीड़ितों को आर्थिक मदद देगी सिद्धारमैया सरकार, कांग्रेस बोली प्रधानमंत्री बताएं प्रज्वल का सच क्यों छिपाया, एचडी रेवन्ना एसआईटी की हिरासत में। जी हां दोस्तों, कर्नाटक कांग्रेस ने रविवार को ऐलान किया कि वह हासन सांसद प्रज्वल रेवन्ना से जुड़े सेक्स स्कैंडल की पीड़ित महिलाओं को आर्थिक मदद देगी। कांग्रेस के कर्नाटक प्रभारी रणदीप सिंह सुरजेवाला ने सीएम सिद्धारमैया और डिप्टी सीएम शिवकुमार की मौजूदगी में यह घोषणा की। सुरजेवाला ने बेलगावी में मीडिया से चर्चा के दौरान प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह से 10 सवाल भी पूछे, जिसमें उन्होंने यह आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री प्रज्वल का सच जानते थे, फिर भी उन्होंने सच को छिपाया। इधर दोस्तों, कर्नाटक स्कैंडल में पूर्व मंत्री एच डी रेवन्ना एक दिन की एसआईटी की हिरासत में है। उन्हें किडनैपिंग के केस में अरेस्ट किया गया है। रेवन्ना की अग्रिम जमानत की अपील खारिज होने के बाद यह कार्रवाई हुई। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। राहुल गांधी ने सफेद टी शर्ट पहनने का कारण बताया, बोले मुझे सिंपल कपड़े पसंद, ये रंग ट्रांसपेरेंसी और सिंप्लिसिटी दर्शाता है। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने हर वक्त सफेद रंग की टी शर्ट पहनने का कारण बताया है। दरअसल दोस्तों, राहुल ने कहा कि सफेद ट्रांसपेरेंसी और सिंप्लिसिटी दर्शाता है। मैं कपड़ों के बारे में ज्यादा परवाह नहीं करता, मुझे सिंपल कपड़े पहनना पसंद है। राहुल गांधी ने ये बातें कर्नाटक में चुनाव प्रचार के दौरान कही। कांग्रेस ने इसका दो मिनट सत्रह सेकंड का एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी जारी किया है। इसमें राहुल गांधी ने चुनावी कैंपेन और खुद से जुड़े हल्के फुल्के सवालों के जवाब दिए। वीडियो में राहुल गांधी के साथ कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया भी नजर आए। राहुल ने खड़गे और सिद्धारमैया से चुनाव और राजनीतिक विचारधारा से जुड़े सवाल जवाब भी किए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। हमास की मांग के आगे समर्पण करना हमारी भयानक हार होगी, इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू की दो टूक। जी हां दोस्तों, इजराइल और हमास के बीच लंबे समय से जंग जारी है। इसी बीच इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू का बड़ा बयान सामने आया है। दरअसल दोस्तों, उन्होंने कहा है कि बंधकों की रिहाई के लिए गाजा में जंग खत्म करने की हमास की मांग के आगे समर्पण करना इजराइल के लिए भयानक हार होगी। बेंजामिन नेतन्याहू की कैबिनेट ने इजराइल में अल जजीरा के संचालन को अस्थायी रूप से बंद करने का फैसला भी किया। समाचार एजेंसी राइटर्स की रिपोर्ट के अनुसार इजरायली कैबिनेट ने कहा कि अल जजीरा ने राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा पैदा किया है। नेतन्याहू ने कहा कि अल जजीरा के संवाददाताओं ने इजराइल की सुरक्षा को नुकसान पहुंचाया है।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। आरबीआई ने 2000 रुपए के नोट को लेकर दिया बड़ा अपडेट। सात हज़ार नौ सौ इकसठ करोड़ रुपए के नोट अब भी नहीं हुए हैं वापस। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने बृहस्पतिवार को 2000 के नोट को लेकर एक बड़ा बयान जारी किया, जिसमें कहा गया है कि बंद किए गए दो हज़ार रुपए के संतानवे पॉइंट छिहत्तर प्रतिशत नोट बैंकिंग सिस्टम में वापस आ गए हैं। केंद्रीय बैंक ने बताया कि सिर्फ सात हज़ार नौ सौ इकसठ करोड़ रुपए के दो हज़ार के नोट अभी भी जनता के पास हैं। आरबीआई ने बयान में कहा कि 19 मई 2023 को 2000 रुपए के नोट को वापस लेने की घोषणा की गई थी। इसी दिन के अंत में बाजार में मौजूद 2000 रुपए के नोट का मूल्य तीन पॉइंट छप्पन लाख करोड़ रुपए था। अब 30 अप्रैल 2024 को बाजार में सिर्फ सात हजार नौ सौ इकसठ करोड़ रुपए के नोट बाजार में बचे हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। दिल्ली हाईकोर्ट बोला, स्कूल में एसी का खर्च पेरेंट्स उठाएं, मैनेजमेंट पर आर्थिक बोझ नहीं डाल सकते, यह सुविधा लैब स्मार्ट क्लास की तरह है। जी हां दोस्तों, दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि स्कूल में एयर कंडीशनिंग यानी कि एसी का खर्च वहां पढ़ने वाले बच्चों के पेरेंट्स को उठाना होगा। एसी बच्चों की सुविधा के लिए लगाया जाता है, इसलिए इसका आर्थिक बोझ अकेले स्कूल मैनेजमेंट पर नहीं डाला जा सकता। कोर्ट ने 2 मई को एक पेरेंट्स की याचिका पर फैसला सुनाते हुए यह टिप्पणी की। एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस मनप्रीत पीएस अरोड़ा की बेंच ने कहा कि एसी का चार्ज लेबोरेटरी और स्मार्ट क्लास के लिए दी जाने वाली फीस की तरह है। दरअसल दोस्तों, पेरेंट्स ने अपनी याचिका में बताया था कि उनका बच्चा दिल्ली के एक प्राइवेट स्कूल क्लास नौ का छात्र है। स्कूल मैनेजमेंट बच्चों की क्लास में एसी की सुविधा देने के लिए उनसे हर महीने दो हजार रुपए फीस वसूल रहा है। पेरेंट्स का तर्क था कि छात्रों को एसी की सुविधा देने की जिम्मेदारी स्कूल मैनेजमेंट की है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। देश में गर्मी का प्रकोप जारी, कई शहरों में 44 से 45 डिग्री तक चढ़ गया है पारा। जी हां दोस्तों, मई का पहला सप्ताह ही है और इसी के साथ गर्मी भी अपने चरम पर पहुंच गई। रविवार के दिन काफी तपिश भरा रहा। देश भर में लोगों को चिलचिलाती गर्मी झेलनी पड़ी और अधिकतम तापमान में बड़ी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। दरअसल दोस्तों, तेलंगाना, रायलसीमा, विदर्भ, उत्तरी कर्नाटक और उत्तरी मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में तापमान 44 से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया। गर्मी में यह वृद्धि इन क्षेत्रों के अलग अलग हिस्सों में देखी गई। इसके अलावा दोस्तों, मराठवाड़ा, दक्षिण पूर्व उत्तर प्रदेश, उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तरी ओडिशा, गंगा के तटवर्ती पश्चिम बंगाल, झारखंड, तमिलनाडु और तटीय आंध्र प्रदेश के कुछ आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में गर्मी की यही स्थिति रही। यहाँ अधिकतम तापमान बयालीस से चौवालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहा और यह तापमान का यह आंकड़ा बताता है कि देश में गर्मी अब गंभीर स्तर पर पहुंच गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। सिप्ला ग्लेनमार्क ने अमेरिकी बाजार से दवाएं वापस मंगवाई। सिप्ला की पैकिंग में खामी, ग्लेनमार्क की दवा स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं। जी हां दोस्तों, दवा निर्माता कंपनी सिप्ला और ग्लेनमार्क अपनी दवाओं में मैन्युफैक्चरिंग इशू आने के कारण अमेरिकी बाजार से इन्हें वापस मंगवा रही है। US food and drug administration USFDA की रिपोर्ट के अनुसार सिप्ला की न्यू जर्सी स्थित सहायक कंपनी ने इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड और एल्ब्यूटेरोल सल्फेट इनहेलेशन सॉल्यूशन के उनसठ हजार दो सौ।
पैक वापस मंगवाए हैं। सिप्ला यूएसए ने शॉर्टफिल के कारण दवाओं के इन लोट्स को वापस मंगवाया है। यूएसएफडीए के अनुसार इन दवाओं के पाउचों में दवा की मात्रा तय सीमा से कम थी। इसके अलावा पाउचों में लिक्विड की बूंदें भी थी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। एयर इंडिया ने बैगेज पॉलिसी में बदलाव किया। फ्लाइट में अब 15 किलो तक का सामान ही फ्री ले जा सकेंगे, पहले 20 किलोग्राम लिमिट थी। जी हाँ दोस्तों, एयर इंडिया ने घरेलू उड़ानों के लिए अपनी पैकेज पॉलिसी में बदलाव किया है। भारतीय एयरलाइन की नई पॉलिसी के अनुसार कंपनी की डोमेस्टिक फ्लाइट्स में न्यूनतम किराए वाली कैटेगरी में अब एक पैसेंजर 15 किलो तक का सामान ही फ्री में ले जा सकेंगे। इससे पहले केबिन में 20 किलो तक का सामान ले जाने की लिमिट थी। दोस्तों, टाटा ग्रुप के स्वामित्व वाली भारतीय एयरलाइन ने इसके अलावा दूसरी कैटेगरी में भी बदलाव किए हैं। नई पॉलिसी 2 मई से लागू कर दी गई है। कंपनी ने पिछले साल अगस्त में एक मेन्यू बेस्ड प्राइस मॉडल बनाया था। इसमें तीन कैटेगरी बनाई गई थी, जिसमें कंफर्ट, कंफर्ट प्लस और फ्लेक्स फेयर फैमिली शामिल है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। बजरंग पूनिया की मुश्किलें बढ़ी, नाडा ने किया सस्पेंड, टूट सकता है पेरिस ओलंपिक का सपना। जी हां दोस्तों, भारत के स्टार ओलंपिक पदक विजेता पहलवान बजरंग पूनिया के लिए पेरिस ओलंपिक में खेलना मुश्किल नजर आ रहा है। दरअसल दोस्तों, नाडा ने रविवार पांच मई को इस स्टार पहलवान को डोप टेस्ट न कराए जाने को लेकर एक्शन लेते हुए सस्पेंड कर दिया है। इस कड़े कदम की वजह से बजरंग पूनिया के पेरिस ओलंपिक में खेलने को लेकर सस्पेंस बढ़ गया है। दरअसल दोस्तों, बजरंग पूनिया को राष्ट्रीय एंटी डोपिंग एजेंसी की तरफ से सस्पेंड कर दिया गया है। नाडा की तरफ से यह फैसला लिए जाने के बाद अब उनके पेरिस ओलंपिक में जाने की उम्मीदों को जोरदार झटका लगा है। डोप सैंपल नहीं देने के लिए बजरंग पूनिया को नाडा ने सस्पेंड किया। इस साल मार्च में सोनीपत में हुए ट्रायल के बाद बजरंग पूनिया ने डोप टेस्ट नहीं दिया था। अब अगर उनके ऊपर लगा यह बैन नहीं हटा तो पेरिस ओलंपिक के लिए होने वाले फाइनल ट्रायल में वे हिस्सा नहीं ले पाएंगे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। लश्कर के चार आतंकवादियों ने किया था वायुसेना के काफिले पर हमला, साजिद जट ने दी थी ट्रेनिंग। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले में भारतीय वायुसेना के काफिले पर घात लगाकर किए गए आतंकी हमले में एक जवान की मौत हो गई थी, चार अन्य जवान घायल हो गए थे। अब इस मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। शीर्ष खुफिया सूत्रों के अनुसार जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले में भारतीय वायुसेना के काफिले पर हमला साजिद जट द्वारा प्रशिक्षित लश्कर तैयबा के चार आतंकवादियों का काम था। सूत्रों ने बताया कि पिछले हमलों के बाद एक मानक संचालन प्रक्रिया यानी कि एसओपी विकसित की गई थी। जैसे ही बलों ने जोरदार जवाबी कार्रवाई की, आतंकवादी भाग गए। हमलावर आतंकवादियों की तलाश जारी है। वायुसेना के काफिले पर हमले की घटना शनिवार शाम करीब छह बजे हुई थी, जब कॉन्वॉय जारनवाली से वायुसेना स्टेशन लौट रहा था। दरअसल दोस्तों, भारतीय वायुसेना का मूवमेंट संभवतः राडार ऑपरेशन के लिए था। दो लोगों की हालत गंभीर है। इस क्षेत्र में लगभग सत्रह आतंकवादी साजिद जट समूह से जुड़े हुए हैं। इसके बाद में दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। इजराइल में बैन हुआ अल जजीरा, प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने बताया उकसाने वाला चैनल। जी हां दोस्तों, इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने रविवार को इजराइल में अल जजीरा पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की घोषणा की। उन्होंने कतर के global news channel Al Jazeera की स्थानीय शाखा को बंद करने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री ने अल जजीरा को उकसाने वाला चैनल बताया। प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने एक्स पर लिखा कि सरकार ने सर्वसहमति से यह फैसला लिया है कि उकसाने वाला news channel Al Jazeera Israel में अब नहीं चलेगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। मसालों में 10 गुना ज्यादा कीटनाशक को मंजूरी देने वाली खबरें हैं निराधार। फसाई बोला, तय मानकों से कम कीटनाशक की अनुमति, सभी मसालों की जांच है जारी। जी हां दोस्तों, food safety and standard authority of India FSSAI ने उन सभी मीडिया रिपोर्ट्स का खंडन किया है जिसमें यह दावा किया जा रहा था कि भारतीय फूड कंट्रोलर जड़ी बूटियों और मसालों में तय मानकों से 10 गुना ज्यादा कीटनाशक मिलाने की अनुमति देता है। दरअसल दोस्तों, फसाई ने एक प्रेस रिलीज में बताया किस तरह की सभी खबरें झूठी और बेबुनियाद है। भारत में मैक्सिमम रिड्यूस्ड लेवल यानी कि एमआरएल यानी कीटनाशक मिलाने की लिमिट दुनिया में सबसे कड़े मानकों में से एक है। कीटनाशकों के एमआरएल उनके रिस्क के आकलन के आधार पर अलग-अलग फूड मटेरियल के लिए अलग-अलग तय किए जाते हैं। हालांकि दोस्तों, फसाई ने माना है कि कुछ कीटनाशक जो भारत में केंद्रीय कीटनाशक बोर्ड और रजिस्ट्रेशन कमेटी से रजिस्टर्ड नहीं है, उनके लिए यह लिमिट 0.01 मिलीग्राम प्रति केजी से 10 गुना बढ़ाकर 0.1 एमजी प्रति किलोग्राम तक गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। कांग्रेस नेता बोले, हेमंत करकरे को कसाब ने नहीं मारा था, उनकी हत्या आरएसएस से जुड़े पुलिस वाले ने की थी। भाजपा बोली, कांग्रेस ने आतंकवादियों को क्लीन चिट दी। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र कांग्रेस के नेता और विधानसभा में नेता विपक्ष विजय नामदेव राव ने कहा है कि 2008 में हुए मुंबई हमले के दौरान राज्य के एटीएस प्रमुख हेमंत करकरे को आतंकी अजमल कासाब ने नहीं बल्कि आरएसएस से जुड़े एक पुलिस वाले ने मारा था। नामदेव राव के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े ने कहा कि कांग्रेस अपने खास वोट बैंक को खुश करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। उन्होंने 26/11 के आतंकवादियों तक को क्लीन चिट दे दी है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। कांग्रेस नेता राधिका खेड़ा ने छोड़ दी पार्टी, बोली मेरे अयोध्या जाने का हो रहा था विरोध। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के बीच कांग्रेस को एक और झटका लगा है। छत्तीसगढ़ कांग्रेस नेता राधिका खेड़ा ने इस्तीफा दे दिया। उन्होंने कहा कि आज अत्यंत पीड़ा के साथ पार्टी की प्राथमिक सदस्यता त्याग रही हूं, साथ ही अपने पद से इस्तीफा दे रही हूं। उन्होंने कहा कि हाँ, मैं लड़की हूं और लड़ सकती हूं और मैं अब वही कर रही हूं। राधिका ने कहा कि अपने और देशवासियों के न्याय के लिए मैं निरंतर लड़ती रहूंगी। राधिका खेड़ा ने अपने इस्तीफे में लिखा कि हर हिंदू के लिए प्रभु श्री राम की जन्म स्थली पवित्रता के साथ बहुत मायने रखती है। रामलला के दर्शन मात्र से जहां हर हिंदू अपना जीवन सफल मानता है, वहीं कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं। राधिका ने लिखा कि मैंने जिस पार्टी को अपने 22 साल से ज्यादा दिए, जहां एनएसयूआई से लेकर के मीडिया विभाग में पूरी ईमानदारी से काम किया। आज वहां ऐसे ही तीव्र विरोध का सामना मुझे करना पड़ा है, क्योंकि मैं अयोध्या में रामलला के दर्शन करने से खुद को रोक नहीं पाई। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। एयरटेल की मार्केट वैल्यू एक हफ्ते में सत्ताईस करोड़ रुपए कम हुई। देश की टॉप टेन कंपनियों में छह की वैल्यू अड़सठ हजार चार सौ सत्रह करोड़ गिरी, sbi की छब्बीस हजार नौ सौ आठ करोड़ बढ़ी। जी हां दोस्तों, मार्केट वैल्यूएशन के हिसाब से देश की टॉप टेन कंपनियों में से छह की वैल्यू पिछले कारोबारी हफ्ते कंबाइंड रूप से अड़सठ हजार चार सौ सत्रह पॉइंट चौदह करोड़ रुपए कम हो गई। इनमें सबसे बड़ी लूजर भारती एयरटेल रही। कंपनी के मार्केट कैप में इस दौरान सत्ताईस हजार छह सौ पैंतीस पॉइंट पैंसठ करोड़ की कमी आई है। अब एयरटेल की वैल्यू सात पॉइंट चौबीस लाख करोड़ रुपए रह गई है। वहीं दोस्तों, इसके अलावा देश की सबसे वैल्यूएबल कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज का मार्केट कैप भी तेईस हजार तीन सौ इकतालीस पॉइंट छप्पन करोड़ गिरकर उन्नीस पॉइंट इकतालीस करोड़ रुपए रह गया है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। इस्कॉन इंडिया के चेयरमैन का निधन, हार्ट की बीमारी थी, देहरादून में अंतिम सांस ली, कल वृंदावन में समाधि दी जाएगी। जी हां दोस्तों, इस्कॉन इंडिया की गवर्निंग काउंसिल के अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोस्वामी का रविवार को देहरादून में निधन हो गया। यह वह अस्सी साल के थे। उन्हें हार्ट से संबंधित बीमारी थी। उनके पार्थिव शरीर को रविवार की शाम को दिल्ली के ईस्ट ऑफ कैलाश स्थित मंदिर में दर्शन के लिए रखा गया। छह मई को उनके पार्थिव शरीर को वृंदावन में स्थित इस्कॉन गौशाला में समाधि दी जाएगी। दोस्तों, गोपाल कृष्ण गोस्वामी का जन्म उन्नीस सौ चौवालीस में दिल्ली में हुआ था। वह एक मेधावी छात्र थे। उन्हें सोरबोन विश्वविद्यालय फ्रांस और मैकगिल विश्वविद्यालय कनाडा में अध्ययन करने के लिए दो छात्रवृत्तियां प्रदान की गई थी। उन्होंने उन्नीस सौ अड़सठ में कनाडा में अपने गुरु और इस्कॉन के सह संस्थापक संस्थापक आचार्य श्री प्रभुपाद से मुलाकात की और तभी से उन्होंने सभी की शांति और कल्याण के लिए भगवान श्री कृष्ण और सनातन धर्म की शिक्षाओं को दुनिया भर में प्रचार करने के लिए खुद को समर्पित कर दिया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। प्रधानमंत्री मोदी बोले, कांग्रेस ने सालों तक हिंदुओं की उपेक्षा की। भास्कर से इंटरव्यू में कहा, भ्रष्टाचारियों को जेल तो जाना ही होगा। जी हां दोस्तों, बीजेपी लगातार तीसरी बार सरकार बनाने का दावा कर रही है। कांग्रेस भी बीजेपी को रोकने का दम्भ भर रही है। इसी बीच दैनिक भास्कर से गुजराती एडिशन दिव्य भास्कर ने प्रधानमंत्री मोदी से बातचीत की। इस बातचीत में प्रधानमंत्री ने देश का विकास, सरकार का विजन, भ्रष्टाचार, ईडी, सीबीआई, मुस्लिमों से भेदभाव, विपक्ष का सफाया जैसे कई सवालों के जवाब दिए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। धोनी फेल, जड्डू पास, पंजाब को उनके घर में रौंद कर चेन्नई की लंबी छलांग, टॉप टीम में पहुंचे। जी हां दोस्तों, इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल के सत्रहवें सीजन के मैच नंबर तिरपन में चेन्नई सुपर किंग्स ने पंजाब किंग्स को अट्ठाईस रनों से हरा दिया। रविवार को धर्मशाला के एचपीसीए स्टेडियम में हुए इस मैच में मेजबान टीम पंजाब को जीत के लिए एक सौ अड़सठ रनों का टारगेट मिला था, जिसका पीछा करते हुए वह नौ विकेट पर एक सौ उनचालीस रन ही बना सकी। ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी वाली सीएसके की मौजूदा सीजन में ग्यारह मैचों में यह छठी जीत रही और वह अंक तालिका में सीधे नंबर तीन पर पहुंच गई है। दूसरी ओर पंजाब किंग्स की यह ग्यारह मैचों में सातवीं हार रही। सीएसके की जीत के हीरो रविंद्र जडेजा रहे, जिन्होंने ऑलराउंड प्रदर्शन किया। जडेजा ने पहले बल्ले से तियालीस रन बनाए और फिर तीन विकेट भी लिए। पंजाब किंग्स की ओर से बल्लेबाजी में प्रभ सिमरन सिंह और शशांक सिंह ने भी अच्छी कमाल की बल्लेबाजी करी। हालांकि दोस्तों, आज के मुकाबले में महेंद्र सिंह धोनी पहली गेंद पर ही जीरो पर आउट हो गए।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। बाबा बर्फानी की पहली तस्वीर आई, शिवलिंग की ऊंचाई आठ फीट, उनतीस जून से शुरू होगी बावन दिन की अमरनाथ यात्रा। जी हाँ दोस्तों, कश्मीर के अनंतनाग ज़िले में अमरनाथ की पवित्र गुफा से बाबा बर्फानी की पहली तस्वीर सामने आ गई है। बर्फ़ का शिवलिंग करीब आठ फीट ऊँचा है। इस शिवलिंग के दर्शन पूजन के लिए देश भर से लाखों श्रद्धालु अमरनाथ आते हैं। इस बार यात्रा उनतीस जून से शुरू होगी और जो करीब बावन दिन चलेगी। उनतीस अगस्त को रक्षाबंधन के दिन यह यात्रा पूरी हो जाएगी। यात्रा के लिए रजिस्ट्रेशन पंद्रह अप्रैल से शुरू हो गए थे। जरूरी मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाने की प्रक्रिया चल रही है। तेरह से सत्तर साल की उम्र तक का कोई भी भारतीय अमरनाथ यात्रा कर सकता है। अगर आप भी करना चाहते हैं तो आपको पहले ऑनलाइन या ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। सीएसके बॉलर मथीश पथिराना श्रीलंका लौटे, हैमस्ट्रिंग की चोट के कारण लिया फैसला। इस सीजन छह मैचों में तेरह विकेट लिए थे। जी हां दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स ने रविवार पांच मई को घोषणा की कि उनके स्टार तेज गेंदबाज मथीश पथिराना हैमस्ट्रिंग की चोट से रिकवरी के लिए श्रीलंका लौट गए हैं। सीएसके ने जारी बयान में कहा कि मथीश पथिराना हैमस्ट्रिंग की चोट से जूझ रहे हैं और आगे की रिकवरी के लिए श्रीलंका लौटेंगे। चेन्नई सुपर किंग्स पथिराना के जल्द रिकवर होने की कामना करती है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। ऑस्ट्रेलियाई महिला सांसद के साथ सेक्सुअल हरेसमेंट, नाइट आउट पर निकली थी, नशीला पदार्थ दिया गया। जी हां दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की महिला सांसद ब्रिटनी लाउगा के साथ सेक्सुअल हरेसमेंट हुआ है। घटना पिछले हफ्ते उस समय हुई जब वह नाइट आउट पर थी। यह जानकारी खुद सांसद ने दी। उन्होंने बताया कि वो क्वींसलैंड शहर में घूमने गई थी, तभी किसी ने उनको नशीला पदार्थ दे दिया। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया एबीसी के मुताबिक सांसद लोगों की शिकायत पर उस जगह गई थी। ब्रिटनी ने पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज कराई, जिसके बाद अट्ठाईस अप्रैल को उन्हें अस्पताल टेस्ट के लिए ले जाया गया। सांसद ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में बताया कि यह घटना किसी के साथ भी हो सकती है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। शहबाज बोले, भारत की अर्थव्यवस्था को पछाड़ सकता है पाकिस्तान। कहा, मेहनत कर दूसरे देशों से आगे निकलेंगे। पाकिस्तान में दूध के दाम दो सौ दस रुपए प्रति लीटर तक पहुंचे। जी हां दोस्तों, आर्थिक तंगहाली से जूझ रहे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने कहा है कि देश अगर मेहनत करे तो भारत और दुनिया की बड़ी अर्थव्यवस्था को पीछे छोड़ सकता है। प्रधानमंत्री शहबाज शनिवार को इस्लामाबाद के फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में अधिकारियों को सम्मानित करने पहुंचे थे, जहां उन्होंने यह बयान दिया। हालांकि जहां एक तरफ पाकिस्तान बड़ी अर्थव्यवस्थाओं से टक्कर लेने की बात कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ देश में महंगाई चरम पर है। रोजमर्रा की चीजों के दाम आसमान छू रहे हैं और वह बात भारत को पछाड़ने की कर रहा है। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा बार वर्ल्ड कप जीतने का रिकॉर्ड कौन सी टीम के नाम दर्ज है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप ट्रॉफी कौन सी टीम ने जीती है, तो जल्दी से उस टीम का नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।